हाथापाई करने के बाद वो चाकू मार दिया मेरे पास।
क्यों क्यों? कोई रीजन होगा ना?
नहीं, कोई रीज़न नहीं, हमसे पूछा भी नहीं, ओनली एड्रेस पूछा था हमसे बस।
तो उन्होंने कहा कि अफवाह है।
ये अफवाह से हमको मतलब नहीं है, लेकिन हमको मेरे पास जो काम हुआ वो तो हमने सबको बताया है कि इस साइड में चाकू मारा हुआ है।
कहाँ चाकू मारा था आपको? साइड में इलाज फिर हुआ उसके बाद।
हाँ इलाज इलाज हुआ।
आप देख सकते हैं ये जो भाई साहब हैं इनका जो चाकू जो मारा गया साइड में, आप देखिए यहाँ पर निशान भी।
न्यूज़ देख रहे थे तो मतलब तमिल वाला या मोटरसाइकिल से दो आदमी है। तो दोनों का हम लोगों को क्या पता कि मतलब नैयर भाई को मारेगा चाकू।
जब नैयर जी को चाकू लगा था तो आप लोग कितना लोग वहाँ थे?
ओनली हम ही अकेले थे।
सरकार अगर इधर बड़ा बड़ा कंपनी खोलता तो बिहारी नहीं जाता उधर।
बात सही है, अगर
क्या समझे? ये सरकार जो है, सरकार को सोचना चाहिए बड़ा बड़ा देश में हम लोग क्यों जाते हैं? बड़ा बड़ा कंपनी है, काम करते हैं, सैलरी अच्छा मिलता है।
जय हिंद, मैं हूं प्रेमराज चौहान और आप देख रहे हैं Desh Tak News. बता दूं पूरे देश में जिस बात का भी हंगामा और सिलसिला चल रहा है कि जो तमिलनाडु में बिहारियों के साथ क्या गलत हुआ क्या सही, इस बात पे कई पत्रकारों पे एफआईआर भी दर्ज किया गया, लेकिन बड़े-बड़े नेताओं और बड़े-बड़े मीडिया कर्मियों का ये दावा भी रहा कि ये अफवाह थी और कहीं ना कहीं दोनों राज्य के बीच ये आपस में अच्छे रिश्ते बनाने के लिए कहीं ना कहीं इस बात को ये दावा भी कर दिया गया है कि जो भी कांड हुए थे वो अफवाह ही थे। लेकिन बता दूं हमारे साथ जो भाई जुड़े हैं, आप देख सकते हैं नीचे इनके साथ जो कोयंबटूर में हमला हुआ था, तमिलनाडु के कोयंबटूर में, ये जो बिहार से लोग हैं इनको चाकू घोंपा गया था, आखिर किस लिए और क्या व्यक्तिगत दुश्मनी थी? ये जो अफवाह था, अगर अफवाह होता तो इनके साथ क्या ये हादसा होता, पूरी जानकारी नहीं से लेंगे। लेकिन बता दूं जो तमिलनाडु में हुआ था कहीं वो अफवाह नहीं, वो हकीकत है और इन भाई साहब को वहाँ चाकू गोंद के मारा गया था। हमारे सामने आप देख सकते हैं ये जीते जागते अभी खड़े हैं और पूरी जानकारी हम इन्हीं से लेंगे और सारा प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि इनके साथ तमिलनाडु के कोयंबटूर में आखिर हुआ क्या था तीन तारीख को, तीन मार्च को और चार मार्च को ये वहां से फिर बाद में डर से ये लोग भागे हैं। सबसे पहले क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मोहम्मद नैयर हुआ।
नैयर जी, आपके साथ क्या क्या हुआ था कोयंबटूर में?
कोयम्बतूर में क्या हुआ, मैं वहाँ काम करता था। सात बजे शाम को तीन तारीख को हम काम करके आए, हमारे साथ में हम दो आदमी से बाहर गए। बाहर बाजू में रूम के साइड में बैठे हुए न्यूज़ देख रहे थे, दो आदमी बाइक से आया और दोनों मेरे पर एड्रेस पूछा हमसे कि कोयमपालियम किधर है, तो हमने बताने पर हमसे वार करना शुरू कर दिया। हाथापाई करने के बाद वो चाकू मार दिया मेरे पास।
क्यों क्यों? कोई रीजन होगा ना?
नहीं, कोई रीज़न नहीं, हमसे पूछा भी नहीं, ओनली एड्रेस पूछा था हमसे बस।
कौन तमिल लोग थे वो?
हाँ, तमिल लोग थे दो।
बस एड्रेस पूछ लिया तो आपने क्या बताया?
हमने एड्रेस बताने के बाद वो अब गाड़ी से उतरने के बाद मेरे से वार करना शुरू कर दिया वो।
बिना मतलब का।
बिना मतलब नहीं, हम अकेले थे, मेरे साथ का दो एक आदमी उधर साइड में खड़ा हुआ था।
आप अकेले थे? कोई व्यक्ति का दुश्मनी नहीं थी?
नहीं, कोई दुश्मनी नहीं थी।
लेकिन बिहार में और बड़ी बड़ी न्यूज़ चैनल और नेताओं ने कहा कि ये अफवाह है।
ये अफवाह से हमको मतलब नहीं है, लेकिन हमको मेरे पास जो काम हुआ वो तो हमने सबको बताया है कि ये साइड में चाकू मारा हुआ है।
कहाँ चाकू मारा था आपको? साइड में इलाज फिर हुआ उसके बाद।
हाँ इलाज इलाज करवा
आप देख सकते हैं ये जो भाई साहब हैं इनका जो चाकू जो मारा गया साइड में, आप देखिए यहाँ पर निशान भी है और ये अपने खुद से इन्होंने कबूल किया है और मैं पूरा प्रूफ दिखाऊंगा कि ये किन तारीख को आए थे। आप देख सकते हैं हमारे साथ शुभम जी हैं, हम लोग आए हैं प्लॉट पे। दिखाए शुभम जी, आप देखिए।
देखिए हम यहाँ पे एक चीज आपको दिखा दे, देखिए कोयम्बटूर जो लिखा हुआ है यहाँ सिटी का नाम है और सबसे बड़ी चीज कि यहाँ पर इन्हीं का नाम है और ये तीन तारीख की घटनाएं हैं और तीन तारीख का सारा रिपोर्ट इनके पास है। इस चीज को हम नहीं झुठला सकते हैं।
तो जो लोग कह रहे हैं, जो नेता दावा कर रहे हैं और कहा जा रहा है विधानसभा और बड़े बड़े पत्रकार चैनलों पर कह रहे हैं कि ये अफवाह थी, दो राज्य के बीच का आपस रिश्ता खराब करने की बात कही जा रही है, तो इसमें और पत्रकारों पे केस भी किया गया है, तो इसमें हम पत्रकार गलत हैं या सरकार इस बात को झुठला रही है?
देखिए सरकार चाहती है कि अपनी नाकामी को कैसे छुपाया जाए, उस चीज के वजह से जो है मीडिया को डराया जा रहा है कि न्यूज ना दिखे। ये सब कहीं ना कहीं एक चोचला है और अपनी वाहवाही लूटने का एक तरीका और अपने आप को बचाने का तरीका है।
और ये जो है के एम सी एच है ना, कोविपल पल्यम हॉस्पिटल जो है, और यहाँ नैयर जी का जो इलाज हुआ है, डेट के साथ इनको चाकू लगा, ये क्या गलत है?
अब तो अब तो हमको लगता है कि जो बिहार के तेजस्वी उप मुख्यमंत्री जो हैं उन्हीं से पूछना होगा कि तेजस्वी जी ये क्या है, ये क्या है, ये झूठ नहीं हो सकता है। यहाँ पे नपाएंगे झूठ नहीं ना होगा।
हाँ, ये रिपोर्ट डॉक्टर का तो झूठ नहीं होगा ना,
ये मजदूर कहाँ से जाके रिपोर्ट बनवाएगा?
और ये बिहार की बात है, मैं बता दूं अररिया जिला और फारबिसगंज प्रखंड का ये गांव है और यहाँ ये भाई साहब जो नैयर हैं, इन, इनके साथ ही ये घटना हुआ है और ये लोग भाग के आए हैं, डर से आए हैं, अगर कहीं नहीं आते तो इनका जान को भी खतरा हो सकता था। आप देखते हैं ये इंसान हमारे सामने खड़ा और पूरा इंडिया का न्यूज़ चैनल इस बात को झुठलाने में लगा है कि जो बिहारियों के साथ तमिलनाडु में हुआ है वो गलत है और नेता अभी तक इनसे मिलने नहीं आए हैं और कहीं ना कहीं ये बात यहीं दब जाएगा। और बिहार में जिस तरह हर एक कांड को दबाने की कोशिश की, की जाती है और ये जो वर्तमान की सरकार है जो पूरे अपने नाकामी और निकम्मेपन को दूसरों पे थोपती है, वो क्या किसी का मौलिक अधिकार को बचाएगा? आप देखिए नैयर जी हमारे साथ हैं और पूरी जानकारी भी लेंगे। आखिर जो ट्रेन में भी आ रहे थे तो उनके साथ ट्रेन का सिचुएशन भी कैसा था, क्योंकि हम लोग वायरल वीडियो में देखते थे कि जिस तरह स्टेशन पर भी लोगों की हज़ारों भीड़ रहती थी और उसमें भी मारपीट किया जाता था, ट्रेन से बाहर भी लोगों को खींच के चाकू मारा जाता था। अब जो ट्रेन से आ रहे थे तो कैसे, किस स्टेशन से आप ट्रेन पकड़े थे?
ट्रेन कोयम्बतूर से पकड़े हम।
भीड़ था स्टेशन पे?
बहुत भीड़ था।
कौन वहां से सारे बिहारी भाग रहे थे?
हाँ सब बिहारी लोग थे, हिंदी वाले जितना थे सब अपने गांव आ रहे थे। होली के टाइम भी था, काफ़ी भीड़ था।
अच्छा, ये जो कहा जा रहा था कि ट्रेन में घुस के भी खींच के मारते थे,
नहीं वो पहले था अभी नहीं जब भी हम आने के बाद उस टाइम नहीं था हाँ उस टाइम नहीं था।
उस समय नहीं मारा थे, लेकिन आपको चाकू तो लगा है।
हाँ हमको चाकू वहीं है मेरे जहाँ पूर्वी औराही।
आपके गांव का क्या नाम है? ये फरसगंज प्रखंड में पड़ता है।
हाँ फारूक ये पंचायत ही पूर्वी औराही है हल्दिया पड़ता है।
पंचायत कौन सा है? अब देख सकते हैं नैयर जी हमारे साथ हैं। अब इससे ज़्यादा क्या दिखाएं, लेकिन मैं उन नेताओं और उन मीडिया वालों को बोल देना चाहता हूं, और ऐसे हमारे बिहार जैसे राज्य को जिस तरह हर एक जगह, एक जगह की बात नहीं है, हिंदी भाषी होने की बात अलग है, लेकिन बिहार को ऐसा कोई राज्य नहीं है जहां बिहारी का अपमान नहीं किया जाता है। या आप महाराष्ट्र ले लें, बेंगलुरु ले लें, तमिलनाडु ले लें, कर्नाटका ले लें, और मैं कहीं भी बताऊं, हरियाणा ले लें, पंजाब ले लें, दिल्ली ले लें, बिहारियों की जो अपमान की जाती है, बिहारी कह के जो हमें बेइज्जत किया जाता है। और अब तो इतना हद हो गया कि भारत जैसे देश में जहां अट्ठाईस राज्य के लोगों को समानता का अधिकार है, मौलिक अधिकार है, वहीं लोगों को चाकू गोंप के मारा जा रहा है और उस बात को झुटलाने के लिए कहा जा रहा है कि ये अफवाह थी। अगर ये अफवाह है तो मेडिकल रिपोर्ट गलत है, और जो नैयर जी को चाकू लगा है ये गलत है, और यहाँ खड़े लोग गलत हैं, और जो इनका ये जो कोयंबटूर का हॉस्पिटल का रिपोर्ट है ये गलत है। अब बिहार सरकार से मैं यही पूछना चाहता हूँ कि हम लोग दिखा रहे हैं, अगर इसमें गलत है तो हम पे कार्रवाई की जाए, अगर गलत नहीं है तो एक भी इंसान को क्यों मारने की कोशिश की गई? अगर इनकी कोई जाति दुश्मनी नहीं थी, सिर्फ भाषा के आधार पे और कि बिहार से लोग हैं उस आधार पे मारा गया, तो इस पे जांच क्यों नहीं बैठाया गया अभी तक? और जो बिहार पुलिस की टीम गई थी वो खाली हाथ क्यों लौट गई, कोई सबूत क्यों नहीं लेके लौटी है? अब देख सकते हैं यहाँ इनके कुछ परिजन लोग हैं, उनसे बात करेंगे। आप कौन हैं इनके?
पत्नी है।
आप पत्नी हैं उनके।
जी सर।
जब इनको चाकू लगा था तो घर से वहाँ से फोन भी आया था आपको?
फ़ोन आया था दूसरा आदमी फ़ोन किए थे। इस तो उस टाइम में बेहोश था। हम आए थे कहीं गए थे तो आए तो उसको बताए कि आपका पति को चाकू मार दिया था। हम यही बात सोचे जब चाकू मार दिया तो किसके पास रहूँगी हम? किसके पास रहूँगी? मेरे पास चार ठो बच्चा है। बेहोश होकर के उसका पापा के भी बेहोश हो गया और आदमी सब भीड़ लगाने लगे। उसके बाद ही उसको हम बोले थे फ़ोन दूसरा आदमी उधर से फ़ोन किए थे नहीं हॉस्पिटल में था अभी होश में था अभी नहीं कुछ हुआ था। उसको इलाज चल रहा आप लोग होश में आइए। इतना बात सुनने के बाद इसका बात हुआ थोड़ा देर के बाद। सुबह में चार बजे सुबह में बात किए थे इसे। बोले हमको उधर से चले आइए।
देखिए, अब लोग अगर किसी पूरे भारत देश के अंदर ही भारत के नागरिक ही अगर सुरक्षित नहीं रहेंगे, और फिर जो हमें मौलिक अधिकार जो मिला है आर्टिकल 19, उसमें छह क्लाउज जो दिए गए हैं, हमें घूमने के अधिकार है, कहीं भी कमाने खाने का अधिकार है, तो फिर आखिर क्यों दिया गया? अगर हमारा अधिकार का सुरक्षा नहीं कर सकती है प्रशासन और हाई कोर्ट और जुडिशरी नहीं कर पाएगी, तो फिर हमारे मौलिक अधिकारों की सुरक्षा कौन करेगा? बता दूं, अगर यहीं अगर किसी लीडर के साथ ये घटना हुआ होता तो अभी ये मुद्दा कहीं ना कहीं पूरे नेशनल लेवल तक जाता और पूरा कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इन्वॉल्व होती, लेकिन अपना यहाँ पर सत्ता बचाने के लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार की दोनों की जो नाकामी दिख रही है कि जो बिहार के लोगों को हर एक जगह मारा जा रहा है, आपके सामने प्रत्यक्ष रूप से ये मौजूद है। और मैं बता दूं अगर, लेकिन मैं सरकार से निवेदन करता हूं कि ये जो इनका सारा डॉक्यूमेंट है और इनके साथ जो घटना हुआ है ये सही है और बिहार के सभी नागरिक से मैं विनती करता हूं कि ये सही घटना थी और आप लोग इस पे आवाज़ उठाएं और सरकार से मांग करें ताकि इन सब घटनाओं की छानबीन और दोबारा हमारे बिहारी भाइयों के साथ जो बाहर खटते हैं, क्योंकि बिहार में कोई साधन तो है नहीं कि जो इनको अर्निंग मिले, सरकार के पास उतनी कोई सुविधा नहीं है कि इनको रोजगार दे सके। ये निठल्ली और निकम्मी सरकार बस अपने नाकामी को छुपाने के लिए लोगों का जान भी जोखिम में डलवा सकती है। लेकिन मैं विनती करता हूं आप लोग से कि इस वीडियो को वायरल करें, फिर से देखे दुनिया कि ये वास्तविकता है नैयर जी के साथ जो घटना हुई तमिलनाडु में। जय हिंद।